हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel three little tutor में। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि कुछ Kendriya Vidyalaya में सेकंड एडमिशन नोटिस आएगी, तो ऐसे ही एक Kendriya Vidyalaya में सेकंड एडमिशन नोटिस आ गई है। और ये भी बताया था कि सभी category के लिए नहीं आएगी, कुछ category में जहां सीट खाली रह जाएगी उसके लिए एडमिशन नोटिस आती है। तो इस Kendriya Vidyalaya में एसटी कास्ट के लिए एडमिशन नोटिस आई है और ये नोटिस आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। तो चलिए देख लेते हैं नोटिस में क्या है और कैसे नोटिस आती है। तो ये Kendriya Vidyalaya मुरादाबाद की नोटिस है। इसमें admission notice for vacant ST seat in class 1 only 2023-24। तो 2023-24 में इनके यहाँ एसटी शेड्यूल ट्राइब कास्ट में सीट खाली रह गई थी, उसके लिए इन्होंने नोटिस निकाला है। ये सेकंड नोटिस है, आप देख पा रहे हैं। Registration for admission to the vacant seat of scheduled tribe ST in class 1 in Kendriya Moradabad for the academic year 2023-24 will commence in offline mode at 10 AM on 4/5/2023 and will close at 1:30 PM on 11/4/2023. The admission registration form detail list of required document can be obtained through Vidyalaya website number 1 Moradabad dot K V S dot A C dot in. तो इनके यहाँ एसटी category के लिए नोटिस आई है और इनके वेबसाइट पे आपको फॉर्म वगैरह सब मिल जाएगा। इसी को इन्होंने हिंदी में भी बताया है। Kendriya Vidyalaya मुरादाबाद कक्षा 1 ओनली में अनुसूचित जनजाति की रिक्त सीटों के लिए प्रवेश सूचना 2023-24। शैक्षणिक वर्ष 2023-24 के लिए Kendriya Vidyalaya मुरादाबाद में कक्षा 1 एसटी केवल में कुछ रिक्तियां हैं जिनके प्रवेश के लिए पंजीकरण offline माध्यम से दिनांक 4/5/2023 को सुबह 10 बजे से प्रारंभ होगा और दिनांक 11/5/2023 दोपहर 1:30 बजे बंद हो जाएगा। प्रवेश के लिए पंजीकरण फॉर्म विवरण एवं आवश्यक दस्तावेजों की सूची विद्यालय की website number 1 Moradabad dot K V S dot A C dot in के माध्यम से प्राप्त किए जा सकते हैं। तो ये है इनकी नोटिस। अब हम देख लेते हैं कि फॉर्म कैसे आता है, फॉर्म कैसे भरना रहता है और Document क्या-क्या लगेंगे। तो Kendriya Vidyalaya मुरादाबाद ने कक्षा 1 के लिए दस्तावेजों की सूची भी जारी की है। इन्होंने बताया है कि आपको क्या-क्या दस्तावेज के साथ सेकंड एडमिशन के लिए अपना फॉर्म भर के देना है। तो आपको पंजीकरण फॉर्म देना है, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र प्रवेश दिशा निर्देशिका के अनुसार होना चाहिए, उसका प्रमाण पत्र आपको लगेगा। बच्चे का जाति प्रमाण पत्र, एसटी कास्ट सर्टिफिकेट, पिता माता का सेवा प्रमाण पत्र बच्चे के संबंध में, पिछले 7 वर्षों में माता पिता के स्थानांतरण का प्रमाण पत्र यदि पिता माता सरकारी नौकरी में है तो, माता पिता की वेतन स्लिप, विकलांगता प्रमाण पत्र, खून वर्ग का प्रमाण पत्र मतलब ब्लड ग्रुप का सर्टिफिकेट, अस्थायी एवं अस्थायी निवास प्रमाण पत्र, बच्चे के 2 पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो, बच्चे का आधार कार्ड, इतना चीज़ आपको देना है। बाकी इसमें नोटिस में बताया गया है। अब हम देख लेते हैं फॉर्म कैसा रहेगा। तो फॉर्म जो क्लास 2 के लिए आता है उसी टाइप का फॉर्म है। इसी फॉर्म को आपको पूरा भर के देना है, जिसमें आप अपने बच्चे का फोटो भी चिपकाएंगे और साथ ही साथ जितने भी Document रहेंगे उन Document को साथ में लगा के आपको देना है। ये फॉर्म है, ये वही फॉर्म है जिसे क्लास टू के लिए जारी किया जाता है। साथ ही साथ इसमें Document की पूरी लिस्ट है, आपको जो भी Document बना के देना है इसके साथ उसकी पूरी लिस्ट है। तो इस तरह से फॉर्म आते हैं जहां पे जिस कास्ट की सीट खाली रह जाती है, जिस आरक्षित वर्ग की सीट खाली रह जाती है, क्योंकि 2nd notice केवल आरक्षित वर्ग के लिए आता है। और मैंने कल भी आपको बताया था कि यह ज़्यादातर एसटी और एससी के लिए ही आ पाता है, बाकी सीटें फुल हो जाती हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.